तो चलिए देखते है question number 125 क्या है function f defined by अपना fx क्या दे रखा है हमें fx दे रखा है ln root में 1x square plus 1 minus x तो देखो ये question तो साथ मेरे खाल जे तीसरी या चौती बार आ रखा है फिर भी हमारा फर्ज है हम करेंगे देखो इसमें plus लगा दो तो वही पुरानी question मन जाता है जो अपन पूट करेंगे इने एक बार और तो even और odd function है तो अब वह पता है कि f minus x रखने से पता चल जाता है फिर भी जो भूल गया है एक बार मैं उनको याद दिला जेता हूं कि fx है और हम f के अगर minus x put करें और हमारा fx आ जाए answer तो हमारा वह even function होता है ठीक है और अगर हमारा f minus x put करें और हमारा fx की बार एक minus sign आ जाए तो हमारा वह एक odd function होता है ठीक है अब तक आप लोग कोई बात समझ में आ गई होगी तो f minus x यहाँ पर put करेंगे तो क्या आ जाएगा ln root यहाँ minus x put करोगे और इसका whole square करोगे तो क्या आ जाएगा x square plus 1 नहीं बन जाएगा तो root के अंदर तो कोई चीज नहीं है और यहाँ put करोगे तो minus minus क्या बन जाएगा plus x बन जाएगा answer ठीक है अब कोई ln से तो नहीं ट्यार रहा है ln means होता है natural log log base e kund ln बोलते हैं ठीक है तो ln root x square plus 1 plus x हो जाएगा ठीक है अब हम लुग क्या करेंगे इसका rationalization करेंगे तो यहाँ आ जाएगा root x square plus 1 plus x नीचे आ जाएगा अपना root x square plus 1 minus x ठीक है और इसी का हो जाएगा multiply root x square plus 1 minus x का तो देखो ये क्या बन रहा है ये अपना बन गाए A plus B into A minus B तो ये उपर क्या बन जाएगा A square minus B square तो root में X square plus 1 का whole square होगा तो क्या बन जाएगा X square plus 1 ही बन जाएगा फिर अपना minus और इसका X का क्या हो जाएगा तो क्या बन जाएगा x square ठीक है सर और denominator में कोई changes नहीं आजाएंगे denominator में क्या होगा x square plus one minus x ठीक है देखो x square से x square कट गया उपर क्या बचा उपर बच गया सर ln one upon denominator में कोई changes नहीं सर root x square plus one minus x ठीक है तो sir हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं देखिए ये जो है इसको power inverse करके लिख सकते हैं हाँ root में क्या जाएगा अपना x square plus one minus x की power minus one तो lock की property होती है जो भी power में दे रखा है उसको हम बाहर लाके लिख सकते हैं तो क्या जाएगा अपना minus ln root में x square plus one minus x तो देखो इस ये फोटो को जहरनी पेचानी लग रही है हाँ sir ये तो हमारी fx की photo है तो हमार f minus x क्या आ गया minus fx आ गया तो ये किसकी property होती है sir ये तो हमारी odd function की property होती है तो ये हमारा कैसा function हो गया ये हमारा odd function हो गया तो हमारा b option सही हो गया